नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Ajit Kumar पटना बिहार में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हम बात करेंगे एलर्जिक वाली सर्दी जुकाम है तो आप उसको घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं। पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि यदि एलर्जिक से होता है तो उसको आप, ये allergy wali khansi है कि सामान्य खांसी है, ये दोनों में पहले अंतर जान लेना चाहते हैं, बता देना चाहते हैं। इसलिए वीडियो में बने रहिए। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और पहले तो एलर्जिक वाली खांसी में क्या होगा उसको जान लेते हैं। सामान्य खांसी जो हमेशा लोगों को मौसम परिवर्तन के साथ साथ होते रहता है, या आम दिनों में भी बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं, थोड़ा सा भी मौसम परिवर्तन हुआ खांसी हो जाएगा, या तो सर्द गर्म जब भी लगा तो होने लगा, या ऐसे भी उनको लगातार खांसी बना ही रहता है, या किसी जैसे कि दमा अस्थमा के केस में भी खांसी बना हुआ रहता है, तो उसके लिए हम नहीं बता रहे हैं, उस पर भी ये काम करेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। लेकिन यदि एलर्जिक वाली खांसी है तो उसका लक्षण जान लीजिए और उसको आप घर पे कैसे उपचार करेंगे, इसी को हम इस वीडियो में बता रहे हैं। आइए देखिए, पहले जब एल, अच्छा एलर्जिक वाली खांसी आती है तो किस वजह से एलर्जिक वाली खांसी होती है। देखिए, जब कोई भी बाहरी पार्टिकल जब हमारे शरीर में प्रवेश करता है या एंटीजन जब हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो हमारा शरीर सर्दी जुकाम इसके माध्यम से उसको बाहर करने का प्रयास करता है। यदि नहीं असक्षम हो जाता है तब जाके गले में टॉन्सिल हो जाता है, या साइनोसाइटिस के केसेस में ये देखा गया है, मतलब एल, allergy शुरू कर देता है बॉडी में। यही चीज़ है। तो उसका लक्षण आप जान लीजिए क्या क्या होगा। नाक बहेगा और नाक बहने के साथ साथ छींक आएगा बहुत ज़्यादा, एलर ये सब लक्षण है एलर्जिक वाली होगी तो। थकान होने लगेगा, साइनस जैसे मैंने बताया है आपको जो नाक के पास होता है, सिर दर्द होने लगेगा, और साइनस के केस में भी सिर दर्द होता है, गले में सूजन हो जाएगा और टॉन्सिल बढ़ जाता है। टॉन्सिल में एक वीडियो में मैंने बताया था टॉन्सिल क्यों बढ़ता है, वही जब मुंह से कोई भी पार्टिकल अंदर प्रवेश करने का प्रयास करता है तब पहले बॉडी रोकने का प्रयास करता है, जब नहीं रोक पाता है तब यह टॉन्सिल में सूजन हो जाता है। एक वीडियो मैंने टॉन्सिल पे दिया है, टॉन्सिलाइटिस पे। आँख लाल होना, ये सब एलर्जिक वाली खांसी का लक्षण है। आप इसको जान, यदि ऐसा होता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि allergy हो गया है, एलर्जिक वाली खांसी है। और नॉर्मल खांसी में ऐसा कंडीशन नहीं देखा जाता है, लेकिन किसी किसी केस में देखा भी जाता है कि आता है खांसी आता है, कफ निकलते रहता है, ये सब देखा गया, यह sukhi khansi है। तो ये दोनों पे काम करेगा, लेकिन एलर्जिक वाला है तो इसको ज़रूर आप अपनाइए, जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं। इससे पहले एक छोटी सी जानकारी आपको दे देना चाहते हैं कि यदि आप घर बैठे किसी भी बीमारियों का इलाज खुद से करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी समस्या का इलाज खुद से घर पर कर लेंगे। इसके साथ जैसे समस्या में कुछ भी हो सकता है, कब्ज है, गैस है, आईबीएस है, किडनी स्टोन है या गॉल ब्लैडर स्टोन है, लेकिन गॉल ब्लैडर में स्टोन है तो ज़रूर संपर्क करें। कुछ ऐसे स्टोन होते हैं जिसको आसानी से निकाला जा सकता है, खान पान, घरेलू उपचार और घरेलू नुस्खा करवाएं, इसलिए एक बार ज़रूर संपर्क करें। अब इसके लिए जो allergy wali khansi है या नॉर्मल खांसी है, दोनों के लिए उपचार जो बता रहे हैं सेम ही होगा। आइए सबसे पहले क्या करना है, ये सवा लीटर पानी लेना है पहले इसको। ये घरेलू उपचार में इस सवा लीटर पानी को गर्म गुनगुना करके घूट घूट करके सुबह खाली पेट में शौचालय जाने से पहले लेना है। और प्रयास करें कि जाने से पहले ले, लेकिन यदि नहीं ले पाते हैं तो आप आने के बाद भी ले सकते हैं। लेकिन आने के बाद लेने से ये होता है कि आपका भूख ख़त्म हो जाता है। यही एगो सबसे बड़ी समस्या हो जाती है। मतलब लगातार जैसे कि अब आएंगे शौचालय से तो कोई सात बजे उठ रहा है, उसके बाद शौचालय जा रहा है, फिर आ रहा है, उसके बाद लेने के बाद क्या होता है कि भूख मरने लगता है। भूख उसका ख़त्म क्यों हो जाता है कि सात बजे आठ बजे खाना खाने का समय है, उस टाइम ये बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी पी लेगा तो फिर देखिए कि उसका भूख लगेगा ही नहीं। इसीलिए जब आप सुबह उठते हैं पाँच छः बजे करीब में शौचालय जाने से पहले ले और इसको गर्म गुनगुना ले, और गर्म भी चाय से थोड़ा सा कम रहता और ज़्यादा इसमें फ़ायदा करेगा। पहला काम आपको बता दिया। दूसरा घरेलू नुस्खे की बात करते हैं, आपको अदरक का रस ले लीजिए, आप एक चम्मच मान लिया जाए कि अदरक का रस और एक चम्मच या डेढ़ चम्मच पान का रस मिला लीजिए दोनों को, और थोड़ा सा इसको गर्म करना है, ये दोनों को जोड़ करके थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। और गर्म करने के बाद शहद मिला करके आप इसको चाटिए। लेना कब है, इसके बाद लेंगे तो ज़्यादा फायदा करेगा। इसको दो से तीन बार तीन दिन करें और शाम को भी कर ले। इससे क्या होगा कि आपका जो ये allergy wali khansi है जल्द से जल्द कंट्रोल हो जाता है। और हाँ, जैसा कि मैंने बताया है कि यदि ऐसा लक्षण दिखे तो आप करें, और नहीं भी हो, नॉर्मली खांसी हो तो उसमें भी कर सकते हैं। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। और गॉल ब्लैडर में यदि किसी को स्टोन है, किसी भी दोस्तों यारों रिश्तेदारों को, तो ज़रूर संपर्क करें। बहुत सारे ऐसे गॉल ब्लैडर की स्टोन होते हैं जिसको आसानी से निकाला जा सकता है। तो घबराने की बात नहीं, ऑपरेशन से पहले प्रयास किया जाएगा ताकि आपका खान पान और घरेलू उपचार, उस घरेलू नुस्खा से उसको सॉर्ट आउट किया जाए, गलाने का काम किया जाए। जब न हो तब जाकर ऑपरेशन की बात किया जाए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।